Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये इंजेक्शन के बेसिक यूज़ के बारे में और साथ ही जानेंगे उसका DAILY DOSE क्या होता है, उसके SIDE EFFECTS क्या होते हैं एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में सीखते हैं सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, Assistant Professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE and disease and medicine related course PharmaRocks की ऐप पर, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में। और सीखिए अलग अलग मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect and warning and contraindications. तो दवाइयों की पूरी जानकारी मिलेगी आपको, वो भी सरल भाषा में PharmaRocks की ऐप पर। तभी डाउनलोड करिए PharmaRocks की जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो study material, test series and VIDEO LECTURES के लिए जरूर से डाउनलोड करिए PharmaRocks। तो अब समझते हैं सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं सेफालोस्पोरिन एंटीबायोटिक ड्रग्स, और ये थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन क्लास का एंटीबायोटिक मेडिकेशन है। और ये क्या करता है, फाइट करता है बैक्टीरिया के सामने और उनको जो है वो किल करता है। तो अच्छे से फाइटिंग देता है कि जब भी ये मेडिकेशन को इंजेक्शन के थ्रू, कि इंट्रावेनस या फिर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के थ्रू जब इसको इंजेक्ट किया जाता है, सो स्पेशली ये जो इंजेक्शन है वो इफेक्टिव है पेरेंटरली के, जिसके कारण उसको इंट्रावेनस या फिर इंट्रामस्कुलरली लगाया जाता है। और ये जो है वो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो आगे समझते हैं उसके बारे में डिटेल में। तो ये मेडिकेशंस के बेसिक यूज़ क्या है। तो गोनेरिया की, जिसको हम कहते हैं सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़, तो इसके इलाज में ये इंजेक्शन जो है वो यूज़ किया जाता है। साथों साथ जो पीआईडी का जो हम इश्यू कहते हैं, तो पीआईडी के इलाज में भी ये इंजेक्शन जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर जो मेनिंजाइटिस जो हम कहते हैं कि मेनिंजिस का जो रीजन होता है ब्रेन का, कि वहाँ पे जो इन्फेक्शन होता है, सूजन होती है और उसके कारण जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है पेनफुल कंडीशन कि जिसको मेनिंजाइटिस कहते हैं, तो ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड का ऐसा एरिया कि जहाँ पे जो मेम्ब्रेन होता है और वो मेम्ब्रेन के अंदर जो इन्फेक्शन होता है बैक्टीरिया के कारण, तो उसके इलाज में भी ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर लंग्स के अंदर इन्फेक्शन है, ईयर इन्फेक्शन, फिर स्किन इन्फेक्शन जो होता है बैक्टीरिया के कारण, तो ये सभी के इलाज में जो है वो ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। कि यहाँ पे आप देखो कि जब पीआईडी की कंडीशन होती है तो स्पेशली जो ये पेल्विस का जो रीजन होता है तो वहाँ पे जो है वो सूजन देखने को मिलती है कि जो यूटेरस का पोर्शन है वहाँ पे आप देखो सूजन है, ओवेरिस का पोर्शन में भी आपको सूजन देखने को मिलेगी और फेलोपियन ट्यूब का जो रीजन है वहाँ पे भी सूजन जो है वो देखने को मिल रही है, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं पीआईडी। तो पीआईडी के इलाज में भी ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट्स को दिए जाते हैं। फिर सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन के हम दूसरे यूज़ देखें तो जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है आपके यूरिनरी ट्रैक के अंदर की, जिसको शॉर्ट में हम यूटीआई कहते हैं, तो यूटीआई के इलाज में समझो कि ओरली मेडिकेशंस जो है वो इफेक्टिव साबित नहीं होते या फिर उनसे जो है वो पेशेंट ठीक नहीं हो रहा, तो उस वक्त सेफ्ट्रिएक्सोन के जो इंजेक्शन जो है वो यूज़ किए जाते हैं। फिर ब्लड के अंदर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो उसको भी ट्रीट करेगा ये इंजेक्शन। फिर बोन्स के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, फिर जो बॉडी के हमारे जॉइंट्स होते हैं वहाँ पे आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो भी ये मेडिकेशन यूज़फुल साबित होती है। एब्डोमिनल इन्फेक्शंस जैसे कि एब्डोमिनल सेप्सिस होना या फिर सेप्टिसेमियास की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है तो उसमें भी ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। और मल्टी रेजिस्टेंस जो टाइफाइड फीवर होते हैं तो उसमें जो ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जाता है। साथ ही साथ जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के अंदर हम देखें तो जब लंग्स के अंदर इन्फेक्शंस होता है तो उसको भी ठीक करता है ये सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन। अब समझते हैं उसके डोज के बारे में, तो उसका जो सिंगल डोज दिया जाता है 250 मिलीग्राम का इंट्रामस्कुलरी, तो ये यूज़ किया जाता है गोनोरिया के इलाज में कि जब गोनोरिया की ट्रीटमेंट चल रही है तो उस वक्त बेसिकली 250 मिलीग्राम इंट्रामस्कुलरी सिंगल डोज दिया दिया जाता है सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन का। फिर जो स्किन के जो इन्फेक्शन होते हैं, soft tissue, urinary tract infections वगैरह में जो उसका डोज है कि एक से लेकर दो ग्राम इंट्रावेनसली या फिर इंट्रामस्कुलरी पर डे। तो यूजुअली ये जो मेडिकेशन जो है वो एक से लेकर दो ग्राम जितनी जो है वो पेशेंट को डिलीवर की जाती है कि अगर कंडीशन ज़्यादा सीवियर है तो दो ग्राम जितना, और माइनर कंडीशन है या फिर माइल्ड टू मॉडरेट है तो उस वक्त एक ग्राम जितना डोज जो है वो डिलीवर किया जाता है पूरे दिन के अंदर। तो एक ग्राम जितना हो गया उसका मिनिमम डोज और मैक्सिमम जिसका हम कह सकते हैं दो ग्राम जितना डोज जो है वो दिन में पेशेंट को दे सकते हैं। आगे समझे दूसरे कंडीशंस के लिए उसके डोज, तो मेनिनजाइटिस के लिए चार ग्राम दिया जाता है और फर्स्ट डोज, और उसके बाद दो ग्राम जितना इंट्रावेनसली दिया जाता है। और समझो कि चिल्ड्रन के लिए आप यूज़ करते हैं तो 75 से लेकर 100 मिलीग्राम जितना डोज रहेगा पर KG of child per day, कि बच्चे का जितना वेट रहता है उसके अकॉर्डिंग टू जो है वो डोज रहेगा कि एम जी पर के जी के अंदर, वो भी पर डे के अकॉर्डिंग टू रहेगा। और ये रहेगा वंस अ डे और सात से दस दिन तक इसकी जो ट्रीटमेंट है वो चलती रहती है। तो मेनिनजाइटिस के लिए डोज हो गया। फिर टाइफाइड के लिए हम देखें तो फोर ग्राम जो है वो जितना दिया जाता है इंट्रावेनसली डेली, और और दो दिन जो है वो दो ग्राम पर डे जितना दिया जाएगा। तो स्टार्टिंग में जो है वो चार ग्राम दिया जाएगा इंट्रावेनसली और उसके बाद जो है मेंटेनेंस डोज के तौर पे दो ग्राम जितना इंजेक्शन से मेडिकेशन दी जाएगी पूरे दिन के अंदर। फिर चिल्ड्रन हम डोज देखें तो seventy five M G पर के जी दो दिन तक रहेगा टाइफॉइड के अंदर। और समझो कि किसी को रेजिस्टेंस है सेफ्ट्रिएक्सोन का तो उसको कंबाइन कर सकते हैं सालबैक्टम या फिर टेजोबैक्टम के साथ कि अगर सेफ्ट्रिएक्सोन का किसी पेशेंट के अंदर रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है तो वो रेजिस्टेंस को ओवरकम करने के लिए, वो रेजिस्टेंस को दूर करने के लिए ये जो है वो सालबैक्टम या फिर टेजोबैक्टम के साथ भी ये इंजेक्शन कॉम्बिनेशन में जो है वो यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे जो हम डोज देख रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा दो ग्राम जितना दिया जाता है पर डे, तो ये जो है वो दिया जाता है डिवाइडेड डोज के अंदर। कि ऐसा नहीं कि एक ही टाइम में आप उसको दो ग्राम जितना इंजेक्ट करते हैं, डिवाइडेड डोज में जो है वो खास कर दिया जाता है कि जैसे कि एक ग्राम जो है तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि 500 मिलीग्राम जो है वो एक बार देते हैं, फिर छः घंटे के बाद दूसरा 500 मिलीग्राम, फिर अगेन छः घंटे बीतने के बाद तीसरा 500 मिलीग्राम और फिर चौथे पाँच छठे छः घंटे के बाद दूसरा 500 मिलीग्राम। तो इस तरह से प्रॉपर छः छः घंटे के टाइम इंटरवल पे दे सकते हैं अगर मैक्सिमम डोज आप दो ग्राम जितना दे रहे हैं और समझे कि एक ग्राम जितना दे रहे हैं तो उस वक्त बारह बारह आवर के टाइम इंटरवल पे जो है वो मेडिसिन दी जाती है कि 500 मिलीग्राम दिया, फिर 12 आवर्स के बाद दूसरा 500 मिलीग्राम। तो इस तरह से प्रॉपर उसकी डोज होती है। मैकेनिज्म समझे तो ये मेडिकेशन क्या करती है कि स्पेशली जो सेफालोस्पोरिन एंटीबायोटिक्स होते हैं तो क्या करते हैं कि सेल वॉल की जो सिंथेसिस होती है उसको इनहिबिट करने का काम करते हैं। तो ये इनहिबिट कैसे करते हैं, तो स्पेशली जो हम जो एक प्रोटीन की जो बात करते हैं, पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन की जो खासकर होते हैं बैक्टीरिया के सेल के अंदर, तो वहाँ पे जो क्या करते हैं डिस्टर्बेंस पैदा करते हैं कि जिससे कारण आगे जाके उसका सिंथेसिस नहीं हो पाता और उसकी असर पड़ती है डायरेक्टली बैक्टीरिया के सेल वॉल के सिंथेसिस के ऊपर। और अगर ये सेल वॉल का सिंथेसिस अच्छे से ना हो तो आगे जाके वो बैक्टीरिया जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाते और उनकी डेथ हो जाती है। तो स्पेशली सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन की जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखे या फिर वर्किंग, तो ये क्या करता है कि बैक्टीरिया को किल करता है। और ये किल होने का रीज़न है कि बैक्टीरिया के जो सेल वॉल होती है उसका सिंथेसिस ना हो पाना, और सिंथेसिस ना होने के कारण नए बैक्टीरिया बनते नहीं और जो बैक्टीरिया होते हैं उनकी सेल वॉल भी ये डिस्ट्रॉय कर देता है कि जिससे वो बैक्टीरिया जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है और धीरे धीरे बैक्टीरियल इन्फेक्शन बॉडी में से कम हो जाता है। SIDE EFFECTS हम देखें तो ये एक मेजर साइड इफ़ेक्ट कई बार देखने को मिलते हैं कि जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर कहा जाता है हाइपोप्रोथ्रोम्बिनेमिया कहा जाता है, कि जिसके अंदर इंक्रीज होती है ब्लीडिंग।
तो ब्लीडिंग जो है वो इंक्रीज होती है कुछ केसेस के अंदर। तो अगर आपको ऐसा फील होता है ये इंजेक्शन लेने के बाद तो तुरंत उसको लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए और दूसरे सेफालोस्पोरिन जो है वो यूज़ करनी चाहिए। फिर ब्लीडिंग जो है वो हो सकती है या फिर ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स जैसे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं अगर आप सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन को यूज़ करते हैं। तो ये उसके दो मेजर साइड इफ़ेक्ट है। तो अगर ये दो मेजर SIDE EFFECTS देखने को मिलती है तो तुरंत इंजेक्शन को यूज़ करना बंद कर दे। फिर यूरिन के अंदर पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होना, कुछ केसेस में नॉर्मल साइड इफेक्ट के तौर पे नोजिया वॉमिटिंग होती है, हार्ट बर्न जैसा कुछ पेशेंट्स जो है वो फील करते हैं, चेस्ट के अंदर पेन होना फील करते हैं, या फिर जो स्टमक के अंदर टेंडरनेस जैसा होना, क्रैम्प्स वगैरह होना, पेन, ब्लोटिंग जैसा फील करते हैं ये मेडिकेशन लेने के बाद। और कई बार जो पेन होता है साइड और बैक बिलो द रिब्स, मतलब कि आपके जो रिब्स होते हैं तो उसके साइड में या फिर उसके बैक पोर्शन में या फिर उसके नीचे जो है वो आपको कई बार सीवियर पेन होना, तो ये कुछ उसके SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं। दूसरे साइड इफेक्ट देखें तो ये मेडिकेशन लेने के बाद पेशेंट्स जो है वो कई बार डिजीनेस जैसा फील करते हैं, कुछ लोगों को हेडेक जैसा फील होता है, पेन होता है या फिर स्वेलिंग होती है टंग के ऊपर। फिर जो लम्प्स जैसा डेवलप हो सकता है कि जहाँ पे ये इंजेक्शन दिया जाता है कि जिस साइड पे ये इंजेक्शन दिया है तो वहाँ पे आपको थोड़ा लम्प जैसा जो है वो फील हुए, स्वेटिंग जैसा फील होता है कुछ लोगों को, फिर वजाइनल इचिंग या फिर डिस्चार्ज जैसे साइड इफेक्ट होते हैं, या फिर वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन हो जाना। कुछ केसेस में एनीमिया देखने को मिलता है because bleeding disorder करवा सकती है, ब्लीडिंग करवा सकती है मेडिकेशन की, जिससे आपका जो नॉर्मल ब्लड होता है उसके अंदर ये जो आरबीसी कम हो जाते हैं और आरबीसी कम होने से लो एचबी और लो एचबी और लो आरबीसी की कंडीशन को हम कहते हैं मेडिकल टर्म्स के अंदर एनीमिया। और ये मेडिकेशन लेने के बाद कई बार चेंज होता है टेस्ट, आपको ऐसा फील हो कि चेंज हो चुका है आपका टेस्ट या फिर फ्लशिंग जैसा फील होता है। तो ये है उसके साइड इफेक्ट। अब कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम देखें तो सेफ्ट्रिएक्सोन को कब नहीं लेना चाहिए, तो अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है ये इंजेक्शन लेने के बाद, या फिर आपको सेफालोस्पोरिन या फिर पेनिसिलिन्स की एलर्जी है तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। और पेशेंट की ऐसी हिस्ट्री रहेगी कि उसको एनाफाइलेक्टिक या फिर एनाफाइलेक्टिक रिएक्शंस देखने को मिलती है, हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस उसके बॉडी के अंदर देखने को मिलती है कि अगर वो पेनिसिलिन यूज़ करता है या फिर सेफालोस्पोरिन एंटीबायोटिक यूज़ करता है, कि जैसे कि उनको हाइव्स वगैरह डेवलप होना, सूजन हो जाना आंखों के अंदर, लिप्स वगैरह या फिर जीभ जो होती है हमारी वहाँ पे सूजन देखने को मिले, हार्ट रेट उसके इंक्रीज हो रहे हैं, एब्डोमिनल पेन हो रहा है, काफ़ी सीवियर वॉमिटिंग हो रही है, कन्फ्यूज़न फील हो रहा है, विजिंग, कॉफिंग, तो ऐसे जो एनाफाइलेक्टिक शॉक के जो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं तो तुरंत ये मेडिकेशन देना बंद कर देना चाहिए। फिर ऐसी कंडीशन कि किसी को डायरिया हुआ है पर डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो भी ये इंजेक्शन को जो है वो यूज़ ना करें। फिर समझो कि जो हीमोलाइटिक एनीमिया की जो कंडीशन होती है कि जहाँ पे जो आप यहाँ पे आरबीसीज देख रहे हैं कि जिसको हम कहते हैं रेड ब्लड सेल, तो रेड ब्लड सेल का बर्स्ट हो जाना मतलब कि उनका डैमेज होना, कि यहाँ पे देखो आरबीसी जो है वो ये नॉर्मल है और ये आरबीसी जो है वो डैमेज हो चुका है। तो ऐसी जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि हीमोलाइटिक एनीमिया कहते हैं कि जिसके अंदर आरबीसी जो है डैमेज होते हैं या फिर वो डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट होते हैं, तो ऐसा ब्लड डिसऑर्डर है किसी को तो उनको ये इंजेक्शन नहीं देना चाहिए। तो प्रॉपर पेशेंट काउंसलिंग होना चाहिए कि अगर आप सेफ्ट्रिएक्सोन इंजेक्शन को यूज़ करते हैं, फिर लीवर रिलेटेड किसी को प्रॉब्लम है तो भी ये इंजेक्शन यूज़ नहीं करनी चाहिए। ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स वाले जो पेशेंट होते हैं उनको भी यूज़ ना करें। फिर किसी को ग्लैल ब्लेडर रिलेटेड डिसीज़ है तो भी इंजेक्शन यूज़ नहीं किया जाता है। रीनल इम्पेयरमेंट मतलब कि किडनी फेलियर के पेशेंट है या फिर किडनी रिलेटेड बीमारी है तो भी यूज़ ना करें। और समझो कि येलोविंग हो चुकी है स्किन न्यू बॉर्न्स बेबीज़ के अंदर, तो उस वक्त भी ये इंजेक्शन यूज़ नहीं करना चाहिए। तो ये थे उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस। तो इसी तरह से सीखिए अलग अलग मेडिसिन्स, उनके डिसीज़ और ट्रीटमेंट के बारे में कि अलग अलग मेडिसिन्स कौन से अलग अलग डिसीज़ वगैरह में यूज़ होंगे, उनके पीडीएफ, पीपीटीज़ और लेक्चर वगैरह अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो सीखे मेडिसिन्स के बेसिक यूज़ के बारे में, वार्निंग, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस और उनके बेसिक यूज़ के बारे में। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए study material, test series and video lecture. WhatsApp कर सकते हैं 9016312020 पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS Android application Google Play Store पे, Apple iPhone app on App Store. Link के लिए चेक करें description box. So good luck and all the best.